स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से मेरे YouTube channel में। तो आज मैं आप सबको गोरखपुर महानगर का gorakhnath market और का नज़ारा तो मैं आपको दिखाऊंगा ही। इसके अलावा आज मैं आप सबको राजेंद्र नगर में चल रहे जो भी प्रोजेक्ट हैं उन सारे प्रोजेक्ट पर भी आज मैं आपको पूरा पूरा अपडेट देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही गोरखपुर के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पर वीडियो देखने को मिलती रहे। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अपने शहर के साकेत नगर एरिया में भी जूडियो का शोरूम जो है कि खुल चुका है और इसी के साथ अभी गोरखपुर का तीसरा शोरूम भी बन चुका है, क्योंकि ऑलरेडी गोरखपुर में जूडियो के शोरूम पहले से भी अवेलेबल है। और अब हम आ चुके हैं दोस्तों सीधा साकेत नगर के पास। अब हम आपको साकेत नगर से राजेंद्र नगर एरिया होते हुए gorakhnath market का बाद मैं आपको नज़ारा दिखाने वाला हूँ और रास्ते में जो भी प्रोजेक्ट में काम चल रहा है इस पर भी मैं आपको अपडेट देते चलूँगा। और गई राजेंद्र नगर एरिया वासियों के लिए एक चीज़ और अच्छी न्यूज़ ये है कि जो डिवाइडर है यानी कि gorakhpur rajendra nagar के आसपास का जो भी एरिया है आ, मतलब कि ये जो फोर लेन हाईवे है, इस हाईवे के बीच का जो डिवाइडर है उसमें जो है कि ग्रीन जोन डेवलपमेंट का काम जो है कि स्टार्ट हो चुका है और अगले कुछ महीने में जो है कि पूरी तरह से सड़कें जो है कि हरी भरी जो है कि दिखने लगेंगी। वीडियो में आगे मैं आपको उस पर उसका मैं नज़ारा भी दिखाने वाला हूँ कि कैसे कैसे काम चल रहा है ग्रीन जोन को डेवलप करने का। और गाइज़ ये जो सामने देख रहे हो ये जूडियो का शोरूम भी के पास भी हम आ चुके हैं। तो यही वो शोरूम है जूडियो का जो कि अब अपने शहर के साकेत नगर एरिया में भी ये खुल चुका है। जबकि इसके अलावा जूडियो का शोरूम जो है कि मेडिकल रोड में भी है, मेडिकल रोड के अलावा तारामंडल एरिया में भी है और भी कई जगहों पर भी जूडियो का शोरूम जो है कि खुलने वाले हैं। और दोस्तों हम ट्रेवल करते हुए हम राजेंद्र नगर की तरफ जो है कि अब हम एंट्री कर चुके हैं और मैं आपको राजेंद्र नगर में चल रहे प्रोजेक्ट का अपडेट दिखाने वाला हूं। तो गाइस ये जो देख रहे हो दोस्तों ये है रमाड़ा ग्रुप का फाइव स्टार होटल जो कि अब खुल चुका है और ठीक इसी रमाड़ा ग्रुप के बगल में के एफ सी डोमिनोज का भी आउटलेट जो है कि ओपन हो चुके हैं। और ठीक इसी के पास में ही जो पेट्रोल पंप है, पेट्रोल पंप के ठीक बगल में जो है कि Vikas Kejriwal group of companies की तरफ से elite height apartment and elite square mall का काम जो है कि स्टार्ट करा दिया गया है, यानी कि कंस्ट्रक्शन का काम जो है कि अब स्टार्ट हो चुका है। और जैसे ही कंस्ट्रक्शन के वर्क में तेजी आएगी मैं आपको पुनः दोबारा से अपडेट देने वाला हूं। और दोस्तों हम ट्रेवल करते हुए हम अभी भी राजेंद्र नगर एरिया में ट्रेवल कर रहे हैं। एक्चुअली राजेंद्र नगर एरिया जो है काफ़ी बड़ा इलाका है अपने शहर का और काफ़ी अच्छी कॉलोनियाँ भी हैं गोरखपुर के राजेंद्र नगर एरिया में। और गाइज अब तो इस राजेंद्र नगर एरिया का लुक ही पूरी तरह से बदल चुका है। और ये देखो दोस्तों ये जो आप देख रहे हो डिवाइडर के बीच में ग्रीन ग्रीन जो है कि पौधे लगाए जा रहे हैं, यानी कि ग्रीन जोन डेवलपमेंट का काम भी जो है कि अब स्टार्ट करा दिया गया है। यानी कि अगले कुछ महीनों में जो है कि ये सड़क भी जो है कि हरी भरी दिखने लगेगी। लेकिन बट मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये पौधे कितने बड़े होंगे, आ, मतलब कि यहाँ पर पेड़ लगाए जा रहे हैं कि पौधे लगाए जा रहे हैं।
अगर गवर्नमेंट अगर डिवाइडर के बीच में अगर छायादार वृक्ष लगाती तो ज़्यादा बेटर होता। भले से जो है कि सुंदरीकरण में जो है कि अपने गोरखपुर महानगर के ज़्यादातर एरिया के डिवाइडर के बीच में जो है कि खजूर के ही पेड़ लगाए जा रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट को थोड़ा सा प्रयास करना चाहिए कि छायादार वृक्ष भी लगाने की कोशिश की जाए। और दोस्तों हम ट्रेवल करते हुए अभी भी राजेंद्र नगर एरिया में हम दोस्तों ट्रेवल कर रहे हैं और बता दूं कि बस हम पहुंचने वाले हैं एस एस एच माल के कंस्ट्रक्शन साइट पर, जो कि राजेंद्र नगर एरिया में ही जो है कि उसका निर्माण कार्य कराया जा रहा है। और दोस्तों पिछले कुछ सालों में जो है कि अपना ये जो राजेंद्र नगर का जो इलाका है काफ़ी तेज़ी के साथ डेवलप किया है। डेवलपमेंट का एक रीज़न ये भी था कि जैसे ही ये सड़क फोर लेन बनकर तैयार हुई तो दोस्तों इस एरिया में जो है कि कमर्शियल डेवलपमेंट जो है कि काफ़ी तेज़ी जो है कि पकड़ लिया। और इसी के फलस्वरूप इस रोड में जो है कि फाइव स्टार होटल से लेकर शॉपिंग मॉल हो, अपार्टमेंट्स के प्रोजेक्ट हों, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेज हों, बड़े-बड़े रेस्टोरेंट्स के आउटलेट्स हों, सारी चीज़ें जो है कि अब गोरखपुर के राजेंद्र नगर एरिया में जो है कि खुल चुकी हैं। अब इस रोड में दो और बड़े कमर्शियल प्रोजेक्ट, जिनमें से एक का नाम है एस एस एच मॉल और एक L I T square mall. अब देखना ये है कि ये कब तक बनकर पूरी तरह कंप्लीट हो जाता है और इसमें मल्टीप्लेक्स खुलता है कि नहीं, और अगर खुलता है तो कितने स्क्रीन का जो है कि इसमें सिनेमा घर खुलने वाला है। तो जैसे ही इसके बारे में हमको अपडेट मिलेगी मैं आपको वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूं। और दोस्तों यही है एस एस एच मॉल। अब बट देखते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें खुलती हैं। अभी सामने तो कोई पोस्टर वैसे लगाए नहीं है कि कौन-कौन सा आउटलेट उसमें खुल रहा है, बट जैसे अपडेट मिलेगी मैं आपको पुनः वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। और ये आप देख पा रहे हो ठीक S S H shopping mall के सामने का एरिया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है, चौड़ी चौड़ी चमचमाती हुई सड़कें और स्ट्रीट लाइट्स भी जो है कि काफ़ी मॉडर्न वाला जो है कि लगाया गया है। और दोस्तों फाइनल ट्रेवल करते हुए अब हम आ चुके हैं गोरखनाथ मंदिर वाली सड़क पर। और गाइज इसी रोड में जो है कि अपने उत्तर प्रदेश का सबसे हाईटेक पुलिस स्टेशन भी इसी रोड में मौजूद है। ये रहा वो पुलिस स्टेशन और इसका नाम है गोरखनाथ पुलिस स्टेशन, जो कि अपनी समूचे उत्तर प्रदेश का सबसे हाईटेक पुलिस स्टेशन दोस्तों यही है। और यहीं से दोस्तों अपना गोरखनाथ का मार्केट जो है कि चालू हो जाता है। और ये जो आप देख पा रहे हो यही अपना गोरखनाथ टेम्पल एरिया का मार्केट। और अब ये मार्केट जो है कि काफ़ी एडवांस हाईटेक मार्केट में तब्दील हो चुका है, लेकिन वो भी एक समय था कभी ये सड़क जो है कि टू लेन की महज सड़क हुआ करती थी और इस रोड में छोटी-छोटी दुकानें हुआ करती थी। लेकिन आज का नज़ारा दोस्तों किसी मेट्रो सिटी से कम नहीं लग रहा है, क्योंकि इस रोड में भी अब जो है दोस्तों कि बड़े-बड़े शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस, बड़े-बड़े शोरूम जो है कि अब इस रोड में भी जो है कि खुल चुके हैं। और यही है अपना गोरखनाथ का मार्केट, जो कि एक किलोमीटर लंबा मार्केट जो है। और इस gorakhnath market में भी जो है कि बड़े-बड़े ब्रांड के शोरूम से लेकर के बड़े-बड़े रेस्टोरेंट्स, सारी चीज़ जो है कि अब इस टाइम में जो है कि खुल चुकी हैं। और आप ये देख भी पा रहे हो। और बड़े-बड़े शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस भी जो है कि अब इस रोड में जो है कि बन चुके हैं।
और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि अपने इसी गोरखनाथ टेम्पल से आगे का जो राजेंद्र नगर के आसपास का जो एरिया है वहाँ पर जो है कि गैलेंट ग्रुप के भी तरफ से एक काफ़ी बड़ा प्रपोजल है, लेकिन अभी काम तो स्टार्ट नहीं हुआ है। वो प्रपोजल ये है दोस्तों कि जो है कि एक शानदार four star hotel and shopping mall cum multiplex, यानी कि काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है। लगभग 200 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट जो है कि गैलेंट ग्रुप की तरफ से प्रस्तावित है, बट अभी काम स्टार्ट नहीं हुआ है। जैसे ही उस प्रोजेक्ट पर भी काम स्टार्ट होगा मैं आपको पुनः वीडियो के माध्यम से अपडेट देने वाला हूँ। और जो प्रोजेक्ट है गैलेंट ग्रुप की तरफ से, तो वही प्रोजेक्ट जो है अपने गोरखनाथ क्षेत्र का सबसे बड़े प्रोजेक्ट में से एक वो भी होने वाला है। तो दोस्तों आज का वीडियो यही था, गोरखनाथ टेम्पल के आसपास का मार्केट हो, राजेंद्र नगर एरिया, साकेत नगर एरिया, आज मैंने आपको वीडियो के माध्यम से पूरा पूरा अपडेट आज मैं आप सबको दे चुका हूँ। और अब ट्रेवल करते हुए दोस्तों हम धर्मशाला चौक की तरफ हम बढ़ते हुए जा रहे हैं और आप देख भी पा रहे हो दोस्तों काफ़ी अच्छा लग रहा है, रात का टाइम अभी है और काफ़ी अच्छा फील आता है दोस्तों इस रोड में जो है कि सफ़र करने पर। अब तो दोस्तों अपने गोरखपुर महानगर के किसी भी मुख्य सड़कों में अगर आप सफ़र करते हो तो आपको मेट्रो सिटी वाला जो है कि फील आता है, क्योंकि अपने गोरखपुर महानगर की जो सड़कें हैं दोस्तों काफ़ी चौड़ी चौड़ी सड़कें जो है कि अब अपने शहर में अवेलेबल है। और जो है कि पहले से जो है कि अब अपना शहर जो है कि काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो चुका है। और दोस्तों हमें भी अपने शहर को काफ़ी ज़्यादा स्वच्छ रखना चाहिए। इधर उधर कूड़े नॉर्मल देखते हैं कि बहुत से लोग फेंक देते हैं और पान गुटखा खा कर के लोग जो है कि डिवाइडरों पर भी थूक देते हैं। अभी रिसेंटली मैंने एक जो कौवाबाग अंडरपास है वहाँ से मैं ट्रेवल कर रहा था तो मैंने देखा था कि लोग जो है कि पान की पीक खा खा के थूक देते हैं। तो भाई लोगों को जो है कि भी अब लोगों को भी बदलना पड़ेगा। अपना शहर तो दोस्तों काफ़ी तेज़ी के साथ बदल ही रहा है, लेकिन लोगों को भी अपनी मेंटेलिटी बदलने की ज़रूरत है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं हम फिर किसी नए वीडियो में फिर किसी नए अपडेट के साथ।